हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gujarati kitchen Hindi में। आज मैं आपको मसालेदार सोया खीमा पाव की रेसिपी बताऊंगी, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करेंगे। रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। सोया खीमा पाव बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक पतीले में पानी को गर्म करना है। करीब मैंने दो कप पानी लिया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक कप सोया चंक्स लिए हैं, यानी कि सोयाबीन की वड़ी जो बोलते हैं वो लिया है। उसको मैंने पानी के अंदर डाल दिया है। पानी अच्छे से गर्म हो चुका है। अभी गैस को बंद कर देंगे। इसको गर्म पानी में हम करीब पंद्रह मिनट सोक करके रखेंगे ताकि जो सोया चंक्स है वो अच्छे से फूल जाएंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पे बहुत ही अच्छे से सोया चंक फूल गए हैं। तो अभी इसमें से हमें सारा पानी निकाल देना है, बिल्कुल पानी ना रहे उस बात का ध्यान रखना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने पानी अच्छे से ज़्यादा से ज़्यादा निचोड़ के पूरा सोया चंक्स में से पानी निकाल के अभी हम एक मिक्सर जार ले लेंगे, उसके अंदर ये सोया चंक्स ऐड कर देंगे। तो सारे सोया चंक्स को हमें यहाँ पे मिक्सर जार के अंदर ऐड कर देना है और अभी हमें क्रश कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने मिक्सर जार के अंदर डाल दिया है और अच्छे से उसको क्रश करेंगे। तो आप देखेंगे कि ये खीमा बनके तैयार हो चुका है। आप इसे रेडीमेड भी ले सकते हैं, बाज़ार में मिलता है, लेकिन ये मिक्सर में बहुत ही अच्छे से तैयार हो जाता है। तो चलिए अभी हम उसको फ्राई करेंगे। सबसे पहले कढ़ाई को गरम करेंगे, उसके अंदर डालेंगे तीन चम्मच तेल। गैस की आंच यहाँ पे हमने मीडियम रखी है। उसके बाद हम डालेंगे एक चम्मच जीरा। उसके बाद हमें डालना है करीब दो मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज। यहाँ पे मैंने बारीक कटे हुए ले लिए हैं। और हमें अब जब तक हमारी जो प्याज है वो अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए तब तक उसको पकाना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी प्याज अच्छे से भुनना स्टार्ट हो चुकी है। गैस को यहाँ पे मैंने मीडियम रखा है। आप देख सकते हैं अभी हम जो बाकी के मसाले हैं वो ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया है, करीब एक बड़ा चम्मच, वो ऐड कर देंगे। उसके बाद एक चम्मच हमें ग्रीन चिली ऐड कर देनी है। जितना आपको तीखा पसंद है उसके हिसाब से आप हरी मिर्च डाल सकते हैं। बस अभी हम इसको फिर से अच्छे से मिलाएंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप मटर लिया है। यहाँ पे मैंने फ्रोज़न लिया है, आप फ्रेश भी ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर लिए हैं। तो यहाँ पे मैंने टमाटर को भी साथ में ही ऐड कर दिया है। बस अभी जब तक हमारे टमाटर सॉफ्ट होते तब तक पकाना है। यहाँ पे मैंने नमक ऐड कर दिया है। नमक ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे टमाटर भी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पे हम अभी सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो उसके बाद हमें ऐड करना है हल्दी पाउडर करीब आधा चम्मच। यहाँ पे मैंने दो छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है। इसमें से मैंने एक चम्मच काश्मीरी ऐड किया है ताकि उसका कलर बहुत ही बढ़िया आए।
उसके बाद अभी हम ऐड कर देंगे एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर। आपके पास अलग-अलग है धनिया और जीरा पाउडर तो आप अलग-अलग डाल सकते हैं। बस अभी मसालों को अच्छे से मिक्स करना है। तो आप देखेंगे कि मसाले बहुत ही अच्छे से भून के तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मसाले को अच्छे से भूनना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैं एक आधी मिनट के लिए उसको ढक के रख दूँगी। बहुत ही अच्छे से मसाले ट्रांस मसाले अच्छे से सेक गए हैं, तेल भी उसमें से अलग हो चुका है। तो यहाँ पे अभी ऐड करेंगे एक चम्मच बेसन। बेसन ऐड करने से जो हम ग्रेवी बनाएंगे वो बहुत ही रिच बनेगी और फ्लेवरफुल बनेगी। तो कभी भी आप कोई भी ग्रेवी बनाए तो इसमें एक छोटा चम्मच बेसन का ज़रूरी उपयोग कीजिए। अभी मैंने अच्छे से मिला लिया है। अभी हमने जो सोया का खीमा बना के रखा है वो ऐड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें पानी ऐड करना है। पानी करीब दो कप जितना ऐड करना है, या फिर आपको जितना ज़्यादा थिकनेस पसंद है उसके हिसाब से आप ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने अच्छे से मिला लिया है। अगर आपको नमक कम लग रहा है तो पानी के बाद आप फिर से नमक ऐड कर सकते हैं। बस अभी अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अभी हमें उसको पकाना है करीब पाँच से सात मिनट के लिए। उसके बाद यहाँ पे मैंने गरम मसाला ऐड किया है करीब वन छोटा चम्मच जितना। मिक्स कर लेना है और अभी उसको ढक के छः से सात मिनट तक उसको अच्छे से पकाना है। बीच-बीच में आपको इसको मिक्स करते रहना है। तो यहाँ पे छः मिनट हो गए हैं। हमारा जो खीमा है यानी कि सोयाबीन का जो खीमा है बहुत ही टेस्टी बनके तैयार हो चुका है। उसको ज़्यादा फ्लेवरफुल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच पाव भाजी मसाला ऐड किया है और साथ में ही मैंने एक चम्मच बटर ऐड किया है। उससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो आप ये स्टेप को ज़रूर फॉलो कीजिए। पाव भाजी मसाला डालने से उसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। बस यहाँ बटर डाल दिया है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से जो हमारा खीमा है बनके तैयार हो चुका है। ये मिक्स करने के बाद हम फिर से उसको ढक्कन लगा के एक मिनट तक पकने देंगे। तो यहाँ पे एक मिनट हो चुका है और अभी गैस को बंद कर देना है। ऊपर से फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ते ऐड कर देने हैं ताकि उसका और फ्लेवर बहुत ही बढ़िया है। तो यहाँ पे हमारा जो खीमा है बनके तैयार हो चुका है। अभी हम इसको गर्मा-गर्म पाव के साथ सर्व करेंगे। तो यहाँ पे मैंने अनियन और, अ, लेमन ले लिया है। मैंने पाव को भी बटर से सेक लिया है। तो गर्मा-गर्म हमारा ये सोया खीमा पाव बनके तैयार हो चुका है। आप उसको गर्मा-गर्म सर्व कीजिए। तो अगर पाव भाजी की जगह आप ये भी एक बार ट्राई कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।